Supertet की बेहतरीन तैयारी करने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा channel exam dose. Hello friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम डोज पर। और यहाँ पे आपको पता है कि हम देखते हैं gs के questions, GS in the sense सामान्य विज्ञान। तो अगर आप कोई भी एग्ज़ाम ऐसा देने जा रहे हैं जिसमें सामान्य विज्ञान आपके सिलेबस में है तो आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल है। इसमें सेलेक्टेड क्वेश्चन है। आप चाहे अगर Supertet देने जा रहे हैं तो उसमें भी, क्योंकि gs जो है वो आनी है और कंपलसरी है। CTET में अगर आपने सेकंड पेपर में साइंस लिया है तो आपके लिए यूज़फुल है ये वीडियो, या कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम जिसमें gs आनी है। अगर आप कोई ऐसे एग्जाम का फॉर्म आपने फिल किया जिसमें gs नहीं आनी है, सामान्य विज्ञान से प्रश्न नहीं आने, तो फिर ये वीडियो आपके काम का नहीं है और आप स्किप कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे सेलेक्टेड क्वेश्चन हम देखेंगे विज्ञान के, डेली देखते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन। सो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, मोबाइल फ़ोन का आविष्कार किसने किया था? सभी लोग यूज़ करते हैं मोबाइल फ़ोन, आविष्कारक कौन है इसके? ओके, तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि ये क्वेश्चन देखने में बहुत ही फंकी सा लग रहा है कि मतलब ये सिंपल सा है पूछा हुआ क्वेश्चन है, लेकिन ये एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। तो करेक्ट आंसर इसका होता है आपका option number B, Martin Kapoor इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मोबाइल फ़ोन के आविष्कारक रहे हैं। ओके, कृष्ण छिद्र यानी ब्लैक होल प्रिंसिपल का जो है प्रतिपादन किसने किया है? ब्लैक होल्स का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है? ओके, तो ये ज्योग्राफी से आपका क्वेश्चन है और इसका करेक्ट आंसर होता है आपका option number C, S Chandrasekhar ने। ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है। दो या दो से अधिक तत्वों के मात्रा के विचार से एक निश्चित अनुपात में संयोग करने से बना पदार्थ क्या कहलाता है? तत्व, यौगिक, मिश्रण, ठोस। यानी दो या दो से ज़्यादा कोई भी चीज़ें हैं उनको आपस में मिला दीजिए, मिक्स कर दीजिए, और लेकिन एक अनुपात में ही मिक्स करना है, मात्रा एक अनुपात में रहे, ठीक है। एक चीज़ अगर ज़्यादा डाली तो दूसरी चीज़ भी उसी अनुपात में ज़्यादा डाली, तो जो बनेगा वो क्या कहलाएगा? आंसर इसके लिए करेक्ट होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यौगिक यानी कि कंपाउंड कहलाता है। दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला देने से क्या बनता है? मतलब अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे बोला है किसी भी अनुपात में मिलाना, यहाँ पे था क्या कि एक निश्चित अनुपात में मिलाना है, तो किसी भी अनुपात इन द सेंस कि कम ज़्यादा कुछ कितना भी आप मिला सकते हैं, तो क्या बनेगा? तत्व, यौगिक, मिश्रण, गैस। सही उत्तर क्या होगा? मिश्रण यानी मिक्सचर बनेगा। तो यही फर्क होता है, देखिए यौगिक और मिश्रण यानी कि कंपाउंड और मिक्सचर में यही डिफरेंस होता है कि यौगिक क्या है कि निश्चित। आपको मैं बहुत ही साधारण भाषा में समझाती हूँ कि मान लीजिए जैसे आपको चाय बनानी है तो आपने एक कप चाय बनाई तो उसके लिए मान लीजिए आपने एक चम्मच शक्कर यूज़ की, या आपने दो चम्मच जितनी भी यूज़ की, एक ही चम्मच जनरली यूज़ करते हैं हम लोग, तो अभी ये एक हो गया। अब अगर हम चाय की मात्रा आपने बढ़ाई तो क्या किया, चाय की मात्रा बढ़ाने पे भाई शक्कर की मात्रा भी उतनी ही उसी अनुपात में बढ़ गया। ऐसा तो नहीं है कि चाय दो कप हुई तो शक्कर हमने तीन चम्मच चार चम्मच कर दी, या एक ही चम्मच रहने दी, ऐसा तो नहीं। एक जितनी चाय, जितने कप चाय बढ़ती जाएगी उतने ही उसी अनुपात में शक्कर की मात्रा भी आप बढ़ाते जाएंगे। ये होता है आपका यौगिक। ये मैंने साधारण भाषा में समझाई है, बाकी फिर इसमें पानी इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, जितनी भी चीज़ें हैं, ठीक है, पानी भी। उसके बाद देख लेंगे अभी मिश्रण। मिश्रण का मतलब होता है कि किसी भी अनुपात में, जैसे कि मान लीजिए जो लोग मिलावट करते हैं चीज़ों में, गेहूं है, गेहूं में कंकड़ मिलाना है तो कोई कुछ निश्चित नहीं रखेंगे, कितना भी मिला देंगे, तो वो क्या हो गया, वो मिश्रण हो गया। उसमें फिक्स नहीं है कि हम एक कुंटल में दो किलो मिला रहे हैं, ऐसा फिक्स नहीं है, उठाया और जितना मन किया डाल दिया, अगर इस तरह से मिलाया तो। तो ये क्या हो गया, मिश्रण हो गया। कोई भी चीज़ जिसमें कोई फिक्स अनुपात नहीं है वो हो गया मिश्रण। चलिए अभी देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, पीएच मान का निर्धारण किसने किया था? ओके, तो इसका जो करेक्ट आंसर होता है वो होता है आपका option number D, Sorensen. Next question, रक्त का पीएच मान क्या है? देखिए पीएच मान के बारे में मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ थ्योरी में, Learning Need पे विज्ञान वाली पेज में आप चेक करेंगे तो मिलेगी आपको। तो उसमें मैंने पीएच स्केल बना के दिखाई थी, कैसे क्या इसमें कैलकुलेशन होता है, सब कुछ बताया था। अगर आप चाहते हैं कि फिर से ये मैं चीज़ें अच्छे से एक्सप्लेन कर दूँ अलग से सेपरेट वीडियो बना के, तो कमेंट करिएगा तो मैं आपको प्रोवाइड करा दूँगी, क्योंकि इसको समझ लिया तो समझ लीजिए बहुत सारी आपकी क्वेश्चंस ऐसे ही सॉल्व हो गए। चलिए देख लेते हैं क्या इसका करेक्ट आंसर होता है। इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, सात दशमलव चार। स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए मिलाई जाती है क्या? कार्बन की मात्रा, मैग्नीज की मात्रा, सिलिकॉन की मात्रा या क्रोमियम की मात्रा? और सही उत्तर होगा मैग्नीज की मात्रा मिलाई जाती है ताकि स्टील जो है थोड़ा सा कठोर रहे। हाइड्रोजन की खोज किसके द्वारा की गई थी? चार्ल्स केवेंडिश, प्रीस्टले या फिर बायल? और करेक्ट आंसर होता है आपका ऑप्शन नंबर बी, कैवेंडिश। ठीक है, तो ये सही आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे, नाइट्रोजन के खोजकर्ता कौन है? चैडविक, रदरफोर्ड, कैवेंडिश या फिर रैमजे? और इसके लिए करेक्ट आंसर होता है आपका ऑप्शन नंबर बी, रदरफोर्ड। ये सही आंसर हो जाएगा। फटाफट से स्नैपशॉट भी लेते चलिएगा, जो आपके पसंदीदा क्वेश्चन रहे सीरीज में से उसका स्नैपशॉट ज़रूर ले लिया करिए, ताकि एक दो बार अगर आपने देख लिया उसको रिवाइज करते समय, गैलरी चेक करते समय, तो वो भी आपके लिए थोड़ा हेल्पफुल हो जाता है। गोताखोर सांस लेने के लिए किन गैसों के मिश्रणों का प्रयोग करते हैं? Oxygen nitrogen, oxygen hydrogen, oxygen helium या ऑक्सीजन और आर्गन।
ओके, तो यहाँ पे जो गोताखोर होते हैं, क्योंकि वो पानी के अंदर जो है जाते हैं, तो वहाँ पे उनको सांस लेने के लिए जो सिलेंडर यूज़ करते हैं वो गैसों का, उसमें ऑक्सीजन के साथ हीलियम गैस का मिश्रण होता है। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option number C. Electric bulb के निर्माण में किस कांच का उपयोग होता है? आप लोगों ने सबने देखा होगा बल्ब का जो कांच होता है वो बहुत ही पतला सा, हल्का सा, लाइट वेट अलग सा ही होता है, है ना। वो कौन सा कांच होता है? क्राउन कांच, पायरेक्स कांच, फ्लिंट कांच, फाइबर कांच। सो यस, वो कांच जो है फ्लिंट कांच कहलाता है। बढ़ेंगे हमारे अगले प्रश्न की ओर। प्रयोगशाला में संश्लेषित किया गया पहला कार्बनिक यौगिक कौन सा था? Lactic acid, glucose, urea, uric acid. एक बार मैं रिमाइंड करा दूं कि Learning Need पे भी आपकी क्लासेस चल रही हैं, Reasoning Computer की, लैंग्वेज की चल रही हैं, जिसमें संस्कृत, इंग्लिश अभी हम देख रहे हैं, हिंदी अभी हमने स्टार्ट नहीं की क्योंकि ऑलरेडी हिंदी थोड़ा जल्दी कवर हो जाता है, इसलिए उसकी स्टार्ट क्लास अभी स्टार्ट नहीं की, बहुत जल्दी हो जाएंगी। एज वेल एज आपकी current affair, daily current affair की क्लास जो है वो भी Learning Need पर ही चल रही है। यहाँ पे आपकी gk, EVS ये सारी क्लासेस चलेंगी, प्लस CTET की सारी क्लासेस चलेंगी, CTET plus M P TET, क्योंकि बोथ की क्लास जो है वो पैटर्न इनका सेम रहेगा। चलिए देख लेते हैं क्या होता है इसका करेक्ट आंसर। यूरिया इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। ओके, क्लोरोफॉर्म के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यानी कि क्लोरोफॉर्म नाम सबने सुना होगा, ये होते क्या हैं? द्रव ईंधन है, संवेदना हारक है, फॉस्जीन उत्पन्न करता है, अग्निशामक है। अब ये इन चारों में से कोई दो चीज़ हैं वो, तो ऑप्शन देख के बताना है कोड में से कि क्या क्या है, इनके बारे में क्या सही है। ये पहला दूसरा, पहला तीसरा, दूसरा तीसरा या पहला और चौथा। तो क्लोरोफार्म, इसके बारे में एक चीज़ तो सबको पता होगी, सबने सुना होगा, फिल्मों में देखा होगा, संवेदना हारक होते हैं, यानी कि बेहोश कर देते हैं, ठीक है, इंसान की चेतना संवेदना जो है उसको हर लेते हैं, यही इसका मतलब हो जाता है सीधा सीधा सेंस, शाब्दिक अर्थ। और फास्जीन उत्पन्न करता है, ये भी इसके बारे में सही है। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दो और तीन। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लास्टिक क्या है, वस्तुतः क्या है? संतृप्त हाइड्रोकार्बन के जटिल यौगिक, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के उच्च बहुलक, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के समावयी, एक अकार्बनिक जटिल यौगिक। बहुलक क्या होता है यानी पॉलीमर्स क्या होते हैं, इसके बारे में Learning Need पे थ्योरी पढ़ा रखी है, तो वहां से आप देख लीजिएगा। करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन के लिए होता है आपका ऑप्शन नंबर बी, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के उच्च बहुलक होते हैं प्लास्टिक। साबूदाना व्रत में उपवास में सभी खाते होंगे, साबूदाना किससे बनाया जाता है? Cycas, Pinus, Cedrus, Juniperus.
और करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन के आपका ऑप्शन नंबर ए साइकस। इसी के साथ देखते हैं हमारा अगला प्रश्न। मेंडल की सफलता का मुख्य कारण क्या था? उन्होंने संतानों का गणनात्मक विश्लेषण प्रस्तुत किया था। उन्होंने अपने क्रॉसों में पहले केवल एक ही लक्षण को एक बार में लिया था। उन्होंने वंशावली अभिलेख रखे थे या उन्होंने मटर के पौधे का चयन किया था। क्यों उन्हें सफलता मिली ये आपको बताना है, अपना जो भी उन, उनका कॉन्सेप्ट था, सिद्धांत था। तो एक क्वेश्चन देखिए ये भी आता है कि मेंडल ने जो है वो किस पौधे का प्रयोग किया था। ये एक अलग से क्वेश्चन आता है जो कि पूछा जा चुका है कुछ रेपुटेटेड एग्जाम्स में। तो यहाँ पे आंसर उसका रहता है मटर के पौधा, ठीक है, मटर का पौधा जो होता है वो उसका आंसर रहता है। और ये क्वेश्चन उसी से रिलेटेड करके बनाया गया है। ऑप्शन नंबर डी सही होता है, उन्होंने मटर के पौधे का चयन किया था। जितने ऑप्शन यहाँ दिए हैं वो इसमें से एक ये सही है। हरगोविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए सम्मानित किया गया? फटाफट से ऑप्शंस देख लीजिए। प्रोटीन संश्लेषण के लिए, जीन संश्लेषण के लिए, नाइट्रोजन क्षारों के संश्लेषण के लिए या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे इसका जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, जीन संश्लेषण के लिए हरगोविंद खुराना को सम्मानित किया गया। इसका आविष्कार जो है उन्होंने किया। प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किया गया था किसके द्वारा या किसने किया था, आपको ये ये बताना है। मिलर ने, खुराना ने, डी ब्रीज ने या फिर कैल्विन ने। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, लाइक से मोटिवेशन मिलता है, ज़्यादा वीडियो आएंगे आप लाइक करेंगे तो बिल्कुल। और चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होता है इस क्वेश्चन के लिए वो होता है आपका ऑप्शन नंबर बी, खुराना ने, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। तो सबसे पहले सर प्रयोगशाला में डीएनए का संश्लेषण किसने किया था? खुराना ने किया था। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। किसने किया था? अभी ऊपर हम लोगों ने वही चीज़ पढ़ा है, है ना, हरगोविंद खुराना जी, इसीलिए उनको जो है सम्मानित भी किया गया था। ये क्वेश्चन उसी से रिलेटेड था, कुछ भी नहीं था, बस पूछने का तरीका अलग था। सो ऐसे ही क्वेश्चन के लिए रहिए तैयार। ऑल द बेस्ट अपने एग्जाम्स के लिए। Thanks for watching, keep studying and bye bye.